नमस्कार आप देख रहे हैं खबरे 247 मैं सान्या जीन आपके सान्या कोरोना महमारी की परिशानी में गरीब वा जरुवतमन्द लोगों में इंडार नगर निगम की मुफ्त राशन यूजना में घर घर राशन तो पहुँच रहा है लेकिन इसमें अधिकतर शिकायती आ रही है कि राशन निगम की सेंटर से जरुवतमन्द के घर तक पहुँचते पहुचते कम हो जाता है इसको लेकर शिद्र केमांध पहां से लोगों की शिकायते भी आ रही है लोगों का कहना है कि किसी को राशन के पैकेट में तेल के पाउज मिल रही है तो कही डाल्चावलादी सामान कम जादा है वहीं श्यत्रिय पार्षत भी निगम से मिले मुफ्त राशन को खुद का बता कर लोगों के बीच अपनी राजनीती चमकानी में लगी है पुरेकर खबरे 24-7 की टीम में चब निगम उपायुक्त एसके सिना से इस बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि हम तो राशन भीरने से मतलब है कौन किसके नाम से राशन बाट रहा है उन्हें से मतलब नहीं है वहीं सामान कमजादा होने की सवाल पर उन्होंने कहा कि ऐसा होता नहीं है गल्ती से हो गया हो इसमें पांच किलो आटा है, एक किलो चावल है, एक किलो डाल है, तेल है, मसाला है, नमक है सिर्थ अपने विदान करवा पांच को देखा जा रहा है, कि इसमें कुछ आइटम कम निकल रहा है वह किसी दिन कोई आइटम यहां नहीं आपाता है, तो चावल डाल, नमक और आटा, यह तो अरेगुलर रहता है तेल मसाला यह कभी-कभी नहीं आपाता है, सामर जहां से दिलिवरी आनी होती है, तो किसी-किसी दिन के पैकेट में नहीं निकला होगा तो आपका पैकेट में नहीं निकलती है, तो पाव भटे भी निकलती है, तो आप यहां की पैकिंग देख सकते हो, सब्की पैकिंग की समान बनती है लगातार खबरों के लिए बने रहे है, खबरे 24-7 के सामरे झाल